हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी? आई होप सभी अच्छे होंगे। आज हम करने जा रहे हैं 2.3 एक्सरसाइज से रिलेटेड एग्जाम्पल। तो देखिए आपको क्या दिया हुआ है एग्जाम्पल के अंदर कि determine whether or not, determine whether or not following the linear Diophantine equation have a solution. ठीक है, आपको क्या बताना है कि कौन सा आपका डाई, linear Diophantine equation का सॉल्यूशन है और कौन सा नहीं है। ठीक है, ये चीजें हमें बतानी है। तो हम कैसे पता लगाएंगे डाइफेंटाइन के लिए? आपको पता है कि एक तो हमारे पास क्या होना चाहिए इस सॉल्यूशन के लिए, हमारे पास एक तो होना चाहिए ए बी का जो जी सी डी है शुड बी वन होना चाहिए। ठीक है, first A not equal to zero and B not equal to zero. ठीक है, तो देखिए हम कैसे करेंगे। फर्स्ट जो क्वेश्चन दिया हुआ है आपको, ये आपके एग्जाम्पल 2.3, 2.3, ठीक है, फर्स्ट एग्जाम्पल हम कर रहे हैं ट्वेल्व एक्स प्लस में five hundred one Y is equal to में टू हंड्रेड सेवेंटी फोर आपको गिवन है। ठीक है, इसको बताना है कि ये डाइफेंटाइन, अभी हमने पहले किया Linear congruence की क्या पहचान थी कि ए एक्स कॉन्ग्रुएंट होना चाहिए बी मोड एम के, इस तरीके से अगर आता है तो आपका Linear congruence की फॉर्म बनती है। और अगर आपका इस तरीके से आता है ए एक्स प्लस में B Y is equal to में C, then it is the form of the Diophantine equation. Clear है? Linear Diophantine बोलना है, खाली डाइफेंटाइन भी नहीं बोलना। ठीक है, तो इसको कैसे करना है? सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, हमें क्या करना है, कंपेयर करना है। हमारे पास क्या है, कंपेयर विद इक्वेशन। क्या इक्वेशन है मेरे पास, ए एक्स प्लस में B Y is equal to में सी। ठीक है, ये इक्वेशन मेरे पास है। यहाँ पर ए क्या दिया हुआ है आपको ट्वेल्व, और बी क्या दिया हुआ है फाइव हंड्रेड वन, और सी क्या दिया हुआ है आपको टू हंड्रेड सेवेंटी फोर गिवन है। हमें क्या निकालना है, ए और बी का जी सी डी निकालना है। What is the A? A is twelve and B is five hundred one. तो अगर आप इसका जीसीडी की बात करो तो जीसीडी क्या है, थ्री आ रहा है। अब जीसीडी वन भी नहीं आया, चलो कोई बात नहीं। अब थ्री जो आया, क्या वो सी को डिवाइड करता है, ये भी चेक करना है। अगर वो सी को डिवाइड करता है, ठीक है, अगर मान लीजिए आप, अगर आपका वन नहीं आता, वन आ जाए तो बहुत अच्छी बात है, अगर वन नहीं आता तो आपको ये चेक करना है कि क्या वो सी को डिवाइड करते हैं, कि क्या डी जो है वो सी को डिवाइड करता है। अगर डी सी को डिवाइड करता है तब तो वो क्या है, आपका डाइफेंटाइन इक्वेशन है, डाइफेंटाइन इक्वेशन। और अगर नहीं करता तो वो जो है वो डाइफेंटाइन नहीं है। अगर D not divide C then not Diophantine Solution. ठीक है, तो देख लीजिए यहाँ पर c है आपके पास c, और c जो है वो हमारे पास क्या है 274, और d जो है वो मेरे पास क्या है 3। क्या 3 274 को डिवाइड करता है? नहीं करता, no divide. Then we will say that this is a not solution of the Diophantine. तो ये Diophantine का solution नहीं है। नेक्स्ट जो आपको क्वेश्चन दिया हुआ है इसका जो सेकंड पार्ट है इसी तरीके से है, थ्री एक्स माइनस में sixty four y is equal to में ट्वेंटी फोर। हमें ए क्या गिवन है थ्री, बी क्या गिवन है माइनस का सिक्सटी फोर। और अब सी की बात करें, सी की बात करें तो सी मेरे पास क्या है ट्वेंटी फोर। ठीक है, अब मैंने बताया था कि इसी तरीके से ये a x minus b y is equal to c दोनों ही Diophantine की आपकी इक्वेशन है। तो यहाँ पर अगर माइनस आ गया तो मैं इससे कंपेयर कर लूंगी माइनस वाली से, तो बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरी सिक्सटी फोर ही लेके चलो। ठीक है, तो अगर मैं इसका जीसीडी निकालूं थ्री और सिक्सटी फोर का, तो जीसीडी मेरे पास कितना निकल रहा है थ्री और सिक्सटी फोर का, जीसीडी निकाल के देखते हैं, थ्री और सिक्सटी फोर का वन ही आ रहा है। क्या आ रहा है इसका GCD, D is equal to में वन। ठीक है, तो अगर ये जीसीडी आ रहा है तो वन तो डिवाइड करेगा ना सी को, वन तो हर किसी को डिवाइड करता है, वन डिवाइड सी, तो वन डिवाइड्स करेगा किसको ट्वेंटी फोर को, तो one divided twenty four, then it is the Diophantine solution. क्या कहेंगे हम इसको, Diophantine solution है ये। क्या है ये, Diophantine solution है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो दे रखा है इसका थर्ड पार्ट, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। थर्ड में क्या दिया, इलेवन एक्स माइनस में thirty three y is equal to में वन हंड्रेड ट्वेंटी वन गिवन है बेटा आपको। ए क्या है, here is a eleven and b is equal to में thirty three, then c is equal to में वन हंड्रेड ट्वेंटी वन। ठीक है, first we will find d. What is the d, GCD of a and b. Here a is eleven, b is thirty three, then GCD of this is equal to में आई थिंक सो इलेवन। क्या होगा इन दोनों का जीसीडी जो है वो क्या होगा, इलेवन होगा। अगर इसका इलेवन जीसीडी है, हेयर इज सी, ठीक है, तो देखिए क्या इलेवन जो है वो डिवाइड करता है वन हंड्रेड ट्वेंटी वन को, या हम ये कहें इलेवन सी को डिवाइड करता है, इलेवन सी को डिवाइड करेगा, क्योंकि अगर वन हंड्रेड ट्वेंटी वन से अगर मैं वन हंड्रेड ट्वेंटी वन को अगर इलेवन से डिवाइड करती हूँ then we will get the eleven, then it is the solution of a Diophantine. तो आप क्या लिखोगे, this is solution of Diophantine equation, linear Diophantine equation. Clear.
इसी तरीके से जो नेक्स्ट फोर्थ पार्ट है इसमें क्या गिवन है आपको, गिवन है इलेवन एक्स प्लस में twenty five y is equal to में फोर्टी फाइव, ठीक है। हेयर ए क्या है आपके पास फिफ्टीन और बी क्या है आपके पास ट्वेंटी फाइव और सी क्या है आपके पास फोर्टी फाइव। तो अगर ए और बी के जीसीडी की बात की जाए तो ए और बी का जो जीसीडी है फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव का जीसीडी क्या निकलेगा, फाइव निकलेगा। तो मैं लिख सकती हूँ यहाँ पर फाइव, फाइव सी को डिवाइड करता है, फाइव सी को डिवाइड करता है। अगर ये सी को डिवाइड करता है तो हम क्या लिख सकते हैं, ये भी क्या है आपका Diophantine Solution है, Diophantine Solution है। इसी तरीके से ये हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो गया। अब हम कर रहे हैं सेकंड क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। सेकंड क्वेश्चन देखिए, सेकंड क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि सोल्व द इक्वेशन। आपको सिर्फ और सिर्फ इक्वेशन को सोल्व करना है। जब बात आ जाती है सोल्व की तब हमें एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। पहले भी हमने सेकंड, अ, टू पॉइंट टू के एग्जाम्पल किए, उसमें भी क्या होता था, सोल्व करो, तो सोल्व करना होता था तो उसमें ओनली एक्स की वैल्यू निकालनी होती थी। क्यों? क्योंकि हम वहाँ, वहाँ पर Linear Congruence की बात करते थे। यहाँ पर एक्स और वाई दोनों इंक्लूड है तो we will find the value of the x and y. First seven x plus five y is equal to में थ्री, इसको सोल्व करना है। हमने थ्योरम की थी उसमें भी सॉल्यूशन किया था, एक्स और वाई की वैल्यू निकाली थी, सेम वही तरीका है, ठीक है। मैंने जब थ्योरम करवाई थी तब मैंने आपको बताया भी था कि हमें कैसे पता चलेगा, वो स्टेप क्या है। तो मैंने ये भी बोला था कि मैं एग्जाम्पल से समझाऊँगी तो जल्दी क्लियर हो जाएगा। तो देखो एग्जाम्पल से हमें जल्दी क्लियर हो जाता है देन थ्योरम, ठीक है। तो सेवन एक्स प्लस फाइव, हमें एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। इसके अंदर हमें ए पता है सेवन है, बी पता है फाइव है और सी पता है थ्री है। अगर मैं ए बी के जीसीडी की बात करूं, सेवन और फाइव का जो जीसीडी है वो क्या है मेरा वन, वन सी को डिवाइड करेगा, करेगा ना, तो मैं क्या लिख सकती हूँ यहाँ one divide C, C is equal to में मेरे क्या है थ्री, ठीक है। तो ये क्या है, has a solution of the Diophantine, तो ये सॉल्यूशन रखती है डायोफेंटाइन का, ठीक है। अब उसके बाद मुझे एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है, तो कैसे निकालूँगी? आपको पता है कि Linear Congruence की जो Linear Congruence का यूज करना है, Linear Congruence, Linear Congruence के लिए हमें क्या चाहिए होता था, ए एक्स कॉन्ग्रुएंट है, ए एक्स कॉन्ग्रुएंट है सी मोड बी, ठीक है। ए एक्स जो है वो कॉन्ग्रुएंट है सी मोड बी, ये हम करते थे, ठीक है। यहाँ पर हमें क्या करना है, वाई वाली को उस तरफ लेके जाएँगे, वाई वाले को हम उस तरफ लेके जाएँगे। यहाँ देखिए ये सोच के चलिए कि ये सेवन एक्स है, ठीक है, और ये थ्री माइनस का मेरे पास क्या हो गया, फाइव वाई हो गया। तो देखिए अगर मैं इस congruence के अकॉर्डिंग अगर, अगर लूं तो ये मेरे पास सेवन एक्स हो गया, ए जो है वो सेवन हो गया, ठीक है, सेवन एक्स हो गया। और ये जो थ्री आया है, ये जो थ्री आया है वो मेरे पास क्या है, सी है, एक तरह से सी है। इसको मैं थ्री को यहीं रहने देती हूँ और ये जो है बी वो मैं क्या ले लेती हूँ, मोड फाइव ले लेती हूँ। क्या ले लेती हूँ, मोड फाइव ले लेती हूँ। इसको मुझे Linear congruence की फॉर्म में इस तरीके से लिखना है। इससे क्या, पहले मेरी एक्स की वैल्यू आ जाएगी, फिर मेरी वाई की वैल्यू निकल जाएगी, ठीक है। तो ये चीज मैंने ऐसे ले लिया। अब देखो कॉन्ग्रुएंट की है ये सिंबल, ठीक है। अब हमारे पास आपको पता है, हम आपने पीछे किया था Linear congruence में एक्स की वैल्यू कैसे निकलती है। मुझे यहाँ जीरो बनाना है। जब भी जीरो बनाओगे तो फाइव का टेबल पढ़ना है, फाइव यहाँ पर ऐसा नंबर लेना है, यहाँ जीरो लाओगे, पहले तो यहाँ बिना देखिए जीरो लिख दो, उसके बाद फाइव की टेबल पढ़ो। मान लीजिए आपने फाइव वन जा फाइव लिखा यहाँ पर, यहाँ अगर मैं एक बार रफली बता देती हूँ, फाइव वन जा फाइव लिख देती हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मेरे पास क्या है, मोड फाइव। क्या मैं जब इसको ऐड करती हूँ क्या ये सेवन से डिवाइड होता है? नहीं, तो इसको फाइव वन जा फाइव को हम नहीं लिखेंगे। फाइव टू जा टेन होता है, टेन होता है तो ये कितना हो जाएगा, थर्टीन। क्या सेवन से डिवाइड होता है? नहीं, तो नहीं लिखेंगे। फिर मैं क्या लूंगी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो फाइव फोर थ्री एटीन, एटीन भी डिवाइड नहीं होता सेवन से। फाइव फोर जा ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी थ्री आ गया। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो कितना आ गया देखो ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, वो कितना आया आपके पास, ट्वेंटी एट आया। और आपको पता है ये जो ट्वेंटी एट है वो सेवन से कंप्लीटली डिवाइड करता है, करता है ना कंप्लीटली डिवाइड। तो यही मुझे लाने के लिए सारा ये चक्कर जो है घुमाना पड़ा। अब देखो सेवन से ये कट जाएगा तो कितना हो जाएगा, x congruent four mod five आ गया, four mod five, then here is the five. तो एक्स की वैल्यू मेरी क्या निकल गई, फोर निकल चुकी है ना, याद है। अब देखो अगर मैं इसको इस फॉर्म में लिखूं तो कैसे लिख सकती हूँ कि एक्स बाय डिविजिबिलिटी रूल से हम क्या लिख सकते हैं, बाय कॉन्ग्रुएंटी डिविजिबिलिटी रूल से हम क्या लिख सकते हैं, इसको माइनस को यहाँ ले आते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, ये फाइव के हो गया, एक्स माइनस फोर, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फोर प्लस में फाइव के। के क्या है, के कोई भी इंटीजर हो सकता है, के इज एनी इंटीजर, के की वैल्यू हम कुछ भी ले सकते हैं। वो डिपेंड क्या करेगा कि आपको एक ही वैल्यू निकालनी है, दो वैल्यू निकालनी है, तीन वैल्यू निकालनी है, वो आपके जीसीडी पर डिपेंड करेगा। अगर आपका जीसीडी टू होता तो आपको एक्स की टू वैल्यू निकालनी थी, अगर थ्री होता तो जीसीडी की थ्री वैल्यू, लेकिन here is a given GCD one, then you will find the x value is the only one, no two three four five six seven, ठीक है।
अब हमारे पास x की वैल्यू निकल चुकी है। अगर x की वैल्यू निकल चुकी है तो मुझे y की वैल्यू में तो इसको पुट करना बिल्कुल इजी हो जाएगा। कैसे, देखो मेरे पास क्या था, फर्स्ट इक्वेशन को उठा लो, फाइव वाई को यहीं रहने दो, सेवन एक्स को उधर ले जाओ, तो ये हो जाएगा five y is equal to में थ्री माइनस में सेवन एक्स, ठीक है। Five y is equal to में थ्री माइनस में सेवन, एक्स की जगह पर फोर प्लस में फाइव के हो गया, तो यहाँ हो जाएगा five y is equal to में थ्री माइनस में सात चौक अट्ठाईस, और ये हो जाएगा सत्तू पंजू पैंतीस के, तो ये हो जाएगा five y is equal to में ये हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी फाइव माइनस का थर्टी फाइव के, ठीक है। फाइव से कट रहा है तो ये हो जाएगा पाँच माइनस में पाँच सत्ते पैंतीस, तो ये जो है वाई की वैल्यू आ गई और ये जो है मेरी एक्स की वैल्यू आ गई। तो ये जो सॉल्यूशन है ये मेरा निकल चुका है। इस तरीके से ये क्वेश्चन जो है वो हम पुट करेंगे, ठीक है। अगर आप x की वैल्यू को यहाँ पुट करते हो और y की वैल्यू को भी यहाँ पुट करते हो तो आपको खुद पता चल जाएगा वो इक्वल टू थ्री आएगा ना, तो आपका सॉल्यूशन वो है, ठीक है। अगर मान लो आपको उत्तर की वेरिफिकेशन करनी है कि आंसर राइट है या रॉन्ग है, तो आप क्या करोगे, x की वैल्यू और y की वैल्यू को फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दो और इक्वल टू थ्री आती है तो वो आपका क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल ठीक है, अदरवाइज वो रॉन्ग है। अब हम क्या करें, नेक्स्ट जो दिया हुआ आपको find all solution in the positive integer of the five x plus three y. आपको five x plus three y के ऑल इंटीजर निकालने, ऑल सॉल्यूशन निकालने। सेम क्वेश्चन वही है, बस लैंग्वेज बदल दी कि आपको उसने ये बोल दिया कि ऑल पॉजिटिव इंटीजर। अगर जीसीडी देखो, जीसीडी अगर आपके एक आता है तो आपको एक ही सॉल्यूशन निकालना है। कैसे, देखो मेरे पास क्या दिया हुआ है, फाइव एक्स प्लस में three y is equal to में फिफ्टी टू, ए की वैल्यू फाइव, बी की वैल्यू थ्री और सी की वैल्यू मेरे पास कितनी है फिफ्टी टू। ए और बी का जो जीसीडी है फाइव और थ्री का जो जीसीडी है इज इक्वल टू में डी, वो किसके बराबर आ रहा है वन के, वन डिवाइड करता है फिफ्टी टू को, तो हम क्या कहेंगे it has the solution of the Diophantine solution, ठीक है। अब नेक्स्ट जो स्टेप होता है, इसके बाद जो मेरा स्टेप है वो मुझे क्या निकालना है, एक्स और वाई की वैल्यू ही निकालनी है। तो वो मैं क्या करूंगी, हमें मैंने बताया पहले आप इसको Linear congruence की फॉर्म में लिख दो। तो Linear congruence की फॉर्म क्या कहती है कि x इधर आता है और मोड b, c तो एज इट इज रहेगा, ये c होता है, ये b होता है और ये a होता है। तो देखो ए एक्स तो ए एक्स तो यहाँ रहने दो, मतलब मेरा फाइव एक्स तो यहीं। फिर कॉन्ग्रुएंट c क्या है मेरे पास फिफ्टी टू है और मोड b, b क्या है मेरे पास थ्री, तो इसको थ्री को यहाँ लिख देते हैं हम, ठीक है। अब मुझे x और y की वैल्यू निकालने के लिए क्या करना है, मुझे पहले स्टेप में तो इसको जीरो लेके आना है। थ्री का टेबल पढ़ो, थ्री के टेबल में इसको ऐड करो, जो आता है वही आंसर, वो डिवाइड होना चाहिए इससे। थ्री वन जा थ्री, अगर मैं थ्री लिखती हूँ, ठीक है, अगर मैं थ्री लिखती हूँ और तीन और दो पाँच, फिफ्टी फाइव फाइव से डिवाइड है, बस यही मेरा सॉल्यूशन है।
तो अब हम क्या करेंगे, इसको ऐड करेंगे, एडिंग कर देना यहाँ पर, एडिंग बोथ इक्वेशन। मैं कुछ बातें रिटर्न में नहीं कर रही हूँ क्योंकि रिटर्न तो आप कर रहे हो, ठीक है। तो ये फाइव एक्स हो गया, इज इक्वल टू में फिफ्टी फाइव हो गया, ये हो गया मेरे पास मोड थ्री। अगर मैं इसको सोल्व करूं, अगर हम इसको सोल्व करते हैं, फाइव एक्स कॉन्ग्रुएंट है फिफ्टी फाइव मोड थ्री, तो देखिए फाइव से ये कैंसिल हो जाएगा तो एक्स कॉन्ग्रुएंट हो गया, ये सॉरी गलत कर दिया, इलेवन मोड थ्री। तो हमारे पास एक्स की वैल्यू निकल जाएगी यहाँ से। कैसे, देखिए मैंने बताया एक्स इधर लेके आओ, इसको माइनस का इलेवन हो गया, ये किसके बराबर हो जाएगा थ्री, के के अंदर कोई भी इंटीजर जो वो मैंने ऐड कर दिया, ये इस तरीके से इसके क्या हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो x माइनस में इलेवन और ये आ गया मेरे पास इज इक्वल टू में थ्री के आ गया, ठीक है। अब मुझे y की वैल्यू निकालनी है, तो मैं क्या करूंगी, x की वैल्यू जो है थ्री के इज इक्वल प्लस में, सॉरी प्लस में इलेवन, ये क्या करेंगे हम पुट कर देंगे x इज इक्वल टू में थ्री के। अब देखो एक चीज और, ऐसा हमें कब तक करना है, ये चीज मैंने सॉरी मैं बताना भूल गई, ऐसा हमें कब तक करना है, जब तक कि ये जो c की वैल्यू है ना, c की वैल्यू वो इस थ्री से कम ना आ जाए, थ्री से कम ना आ जाए, क्योंकि हमारी c की वैल्यू जो है वो थ्री से क्या आनी चाहिए, कम आनी चाहिए, x की वैल्यू थ्री से क्या आनी चाहिए, कम। तो मेरा ये सॉल्यूशन जो है फिर वो अराइज नहीं होगा, ठीक है। तो मुझे दोबारा से इसको सॉल्यूशन करना पड़ेगा, जैसे कि x कॉन्ग्रुएंट है इलेवन मोड थ्री, तो दोबारा से कैसे करेंगे, वही सेम जीरो लाना है यहाँ पर, ठीक है, जीरो लाना है और इलेवन से मैं इसकी क्या करूंगी, थ्री वन जा थ्री अगर करती हूँ तो ये हो जाएगा फोर्टीन, थ्री वन जा थ्री, ठीक है। तो मुझे अगेन करना पड़ेगा। अब आप कहोगे अगर मैं थ्री वन जा थ्री लेती हूँ, बात बिल्कुल ठीक है, थ्री वन जा अगर मैं इसको थ्री लेती हूँ तो देखिए मैं एक बार आपको बता देती हूँ, थ्री वन जा अगर मान लीजिए थ्री लेती हूँ, क्योंकि वन से तो वो भी डिवाइड होगा, तो ये घटाऊंगी मान लीजिए, अब घटा क्यों रही हूँ, क्योंकि ये छोटा है नीचे, ठीक है, तो ये पॉजिटिव तो फिर भी आएगा क्योंकि इलेवन में से थ्री गया, तो इलेवन में से थ्री जाएगा तो कितना होगा बेटा, मेरे ख्याल से एट होगा, तो एट फिर भी बड़ा रहा ना, बड़ा रहा, इसीलिए मैंने थ्री नहीं लेना। क्या लेती हूँ मैं, सिक्स अगर ले लेती हूँ, सिक्स लेती हूँ, थ्री टू जो सिक्स भी होता है, तो इलेवन में सिक्स या फाइव तब भी बड़ा है। अगर मैं नाइन लेती हूँ, इलेवन में से नाइन गया टू, तो अब छोटा आ जाता है, तो इसीलिए ये वाला पोर्शन जो है मैं कैसे करूँगी, ये इलेवन मोड आपका थ्री गिवन है तो मैं लूँगी यहाँ पर जीरो कॉन्ग्रुएंट यहाँ पर नाइन मोड थ्री ले लेती हूँ, ठीक है। फिर अगर इसको सोल्व करूंगी तो x घटाने पर सब्ट्रैक्टिंग लिख देना, सब्ट्रैक्ट, तो ये टू हो जाएगा। देखो छोटा आ गया ना, बस यही सॉल्यूशन मेरा निकालना था। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x यहाँ पर माइनस का टू इज इक्वल टू में थ्री के के बराबर, तो x इज इक्वल टू में थ्री के प्लस में टू, ये हो गया सॉल्यूशन। फर्स्ट इक्वेशन का सॉल्यूशन ये आ गया, ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या है, नेक्स्ट जो स्टेप होता है वो क्या होता है, मुझे y की वैल्यू निकालनी है। तो y की वैल्यू निकालने के लिए मुझे फाइव एक्स प्लस में three y is equal to में फिफ्टी टू है, इसके अंदर पुट कर दूं मैं x की वैल्यू, तो यहाँ three y is equal to में फिफ्टी टू माइनस में फाइव एक्स, तो three y is equal to में फिफ्टी टू माइनस में फाइव, थ्री के प्लस टू, तो यहाँ हो गया फिफ्टी टू माइनस में तीन पंजे पंद्रह के माइनस में पाँच दूनी दस, तो ये कितना हो जाएगा दो, पाँच में से गया चार माइनस में पंद्रह के, y की वैल्यू कितनी हो जाएगी बटे में तीन, ठीक है। तो y इज इक्वल टू में तीन एकम तीन, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह के, ये आ चुकी है मेरी y की वैल्यू, ठीक है। Y की वैल्यू निकल गई। अगर मैं y की निकल चुकी है, इसने बोला for all positive integer of, ठीक है, uh, ये इसने बोला find all solution in positive integer, positive integer में निकालना है। अगर पॉजिटिव इंटीजर में निकालना है तो x की वैल्यू ग्रेटर होनी चाहिए जीरो से और y की वैल्यू भी ग्रेटर होनी चाहिए जीरो से, क्योंकि अगर जीरो से कम वाली वैल्यू ले लूंगी तो मेरे पास x की वैल्यू अगर मैंने जीरो से कम ले ली तो नेगेटिव आ जाएगा। इसने बोला पॉजिटिव होना चाहिए, अगर पॉजिटिव होना चाहिए तो x की वैल्यू जो थी थ्री के प्लस टू वो क्या होगा, ग्रेटर होगा जीरो से। इसी तरीके से y की वैल्यू फोर्टीन माइनस में फाइव के वो भी ग्रेटर होगा जीरो से। अब थ्री के की वैल्यू ग्रेटर है जीरो से तो यहाँ ये माइनस का टू हो गया, ठीक है। इसी तरीके से फोर्टीन ये उधर, अब ये उधर गया तो देखो माइनस वाला ले जाओ उधर, इससे ना आपके सिंबल में कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है, माइनस वाला ना, ठीक है। अब k की वैल्यू निकालेंगे अगर हम k, तो माइनस का टू अपॉन थ्री। इसी तरीके से अगर मैं फोर्टीन बाई फाइव और ये k की वैल्यू, ठीक है, तो k की वैल्यू तो कितनी हो जाएगी, k की वैल्यू फोर्टीन अपॉन फाइव हो गई। इसने अगर मैं k की जगह पर जीरो वन टू रखती हूँ, जीरो वन टू रखती हूँ तो क्या होगा, देखो अब ये मैंने जीरो वन टू ही क्यों लिया, ये बात आप सोचिए। देखो इसने क्या बोला, k की वैल्यू इससे बड़ी होनी चाहिए, मतलब k की वैल्यू माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स से बड़ी होनी चाहिए। तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स से बड़ा कौन है? ज़ीरो है ना बड़ा, ज़ीरो है बड़ा ज़ीरो पॉइंट सिक्स से। और यहाँ के की वैल्यू कम किससे होनी चाहिए? पाँच दूनी दस, पाँच अठे चालीस, टू पॉइंट एट से छोटी होनी चाहिए। तो टू है उससे छोटा, तो जीरो वन टू, सिर्फ तीन वैल्यू के लिए आपको सॉल्यूशन निकालना है और किसी के लिए आपको सॉल्यूशन नहीं निकालना। हैव डन। बस फिर के की वैल्यू यहाँ पर रख दो। एक्स की केस में क्या वैल्यू आई थी मेरे पास? थ्री के प्लस टू। वाई के केस में मेरे पास आई थी फोर्टीन माइनस फाइव के। तो के की value x is equal to में थ्री इंटू में के की वैल्यू कितनी है? जीरो ले लो प्लस टू, तो एक्स इज इक्वल टू में टू। फिर सेकंड में अगर वन लेते हैं तो फाइव, और अगर टू लेते हैं टू थ्री जो सिक्स, सिक्स और टू एट, ठीक है, ये आ गई। और वाई की वैल्यू अगर मैं जीरो लेती हूँ तो माइनस का आ, ये फोर्टीन ही होगा ओनली। और वाई की वैल्यू टू लेती हूँ तो फोर, अगर वाई की वैल्यू वन लेती हूँ तो ये शायद नाइन आ जाएगा, ये आंसर हो गया, ठीक है। बस पॉजिटिव सॉल्यूशन के चक्कर में थोड़ा सा बड़ा हुआ और कुछ भी नहीं था इस क्वेश्चन में, सेम वैसे ही था जैसे हमने वो क्वेश्चन किया था, ठीक है। आपको इसमें एक आगे देखो, अगला सेकंड मेथड भी दिया हुआ है, अगर आपको इस तरीके से करना हो तो आप इस तरीके से कर सकते हो, लेकिन वही मेथड ज़्यादा बेस्ट है क्योंकि जो सीरीज चल रही है हम उसको ही अगर कंटिन्यू करते हैं तो हमारे माइंड में भी रहता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिए, find the general solution in the positive integer of the thirteen x minus में seventeen y is equal to में फाइव। देखिए क्वेश्चन जो है वो आया हुआ भी है पहले एग्जाम के अंदर, तो देखिए कैसे करना है इसका सॉल्यूशन। मुश्किल नहीं है, बिल्कुल ही इजी क्वेश्चन है, करवा देती हूँ क्योंकि कई बार आया हुआ है, फिर आप कहोगे कि जी आपने ये करवाया नहीं था। थर्टीन एक्स सेम वैसा ही है जैसे आपने अभी थर्ड किया, इज इक्वल टू फाइव। ए के आपके पास थर्टीन, बी के आपके पास सेवनटीन, सी के आपके पास फाइव, ये हो गया, ठीक है। अब ए और बी का जीसीडी मतलब थर्टीन और सेवनटीन का जो जीसीडी है मतलब डी, वो कितना है वन, वन डिवाइड करेगा सी को, one divide c, then it is the solution of this divides five, तो ये सॉल्यूशन हो गया। तो हम अब हम लीनियर इक्वेशन को यूज करेंगे, linear congruence equation, linear congruence by equation A x congruent है सी मोड बी के। ए एक्स ये थर्टीन एक्स कॉन्ग्रुएंट हो गया, सी क्या है आपके पास फाइव, ये हो गया मोड सेवनटीन।
ठीक है, अब अगर मैं यहाँ जीरो ले आऊँ, जीरो लाने के लिए मुझे सेवनटीन का टेबल पढ़ना पड़ेगा, सेवनटीन वन जा सेवनटीन, तो ये हो जाएगा मेरे पास ट्वेंटी टू, जो कि डिवाइड नहीं है। सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, ये है तेरह से उनतालीस डिवाइड हो सकता है, तो मैंने ये थर्टी फोर लिख लिया। ये बात हमेशा याद रखना, ये तरीका कैसे लगाना है। सत्रह का टेबल पढ़ा है मैंने, सत्रह एकम सत्रह लिखा, तो इन दोनों को जब मैंने जोड़ा तो वो इससे डिवाइड नहीं हो रहा, तो नहीं लिखना। मैंने चौंतीस लिखा तो उनतालीस आ रहा है, उनतालीस तेरह के पाड़े में आता है, इसलिए मैंने ये लिखा। ठीक है, अगर मैं इनको एडिंग करती हूँ, अब देखो आप कहोगे कि कई बार आप एडिंग करते हो, कई बार सब्ट्रैक्टिंग। एडिंग क्यों किया? क्योंकि देखिए यहाँ पर ये बड़ी रकम है, ये क्या है, बड़ी। अगर मैं माइनस करती तो ये माइनस का आ जाता, मुझे माइनस नहीं लेना यहाँ, तो मुझे क्या करना है, थर्टीन एक्स, ये हो गया उनतालीस और ये हो गया मोड सेवनटीन। अगर आप छोटा ले रहे हो ना इससे, तब माइनस कर सकते हो। तो x की वैल्यू तेरह एकम तेरह, तेरह तीन उनतालीस, ये कट चुका है इससे, ये आ गया मेरे पास। ठीक है, अब मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, x minus three is equal to में सेवनटीन के, और x की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास, सेवनटीन के प्लस में थ्री हो सकती है, हो सकती है। अब देखो यहाँ पर क्लियर है ना, हो सकता है। अब देखिए आगे मैंने ये स्टेप पीछे वाले क्वेश्चन में किया था, यहाँ नहीं किया, क्यों? क्योंकि यहाँ पर सी की वैल्यू जो है ऑलरेडी इससे छोटी आ गई। अगर ये बड़ी आती ना तो मैं आगे सॉल्यूशन निकालती। एक्स की वैल्यू आ गई, वाई की वैल्यू में पुट कर दो, थर्टीन एक्स माइनस का seventeen y is equal to में फाइव है, तो यहाँ पर माइनस का seventeen y is equal to में फाइव माइनस में थर्टीन एक्स। ठीक है, ये ये साइन हटा दूँ अगर मैं नेगेटिव, तो यहाँ हो जाएगा माइनस का फाइव प्लस में थर्टीन एक्स। यहाँ वैल्यू पुट कर दो आप, seventeen y is equal to minus का फाइव प्लस थर्टीन एक्स की जगह पर सेवनटीन के प्लस में थ्री, तो seventeen y is equal to में क्या निकल गया थर्टी फोर, और ये हो जाएगा टू टू वन के। वाई को यहीं रहने देते हैं तो ये टू से कट गया, माइनस में ये तेरह से कट गया, के हो गया। ठीक है, ये कितना आ गया थर्टी वन के आ गया। ठीक है, ये पॉजिटिव है बेटा, पॉजिटिव का निशान आएगा यहाँ पर, ये इसे किया ना तो ये प्लस का आया। अब मेरे पास ये आ गई y की वैल्यू, बस यही मुझे सॉल्यूशन निकालना था। टू प्लस में थर्टीन के वाई की वैल्यू, एक्स की वैल्यू ये है। ठीक है, इसी तरीके से अगर आप करना चाहो पॉजिटिव इंटीजर को, ठीक है, तो जीरो वन टू थ्री कुछ भी लिख के आप सॉल्यूशन कर सकते हो। अब देखिए नेक्स्ट जो दिया हुआ है आपको, find the general solution of the seventy x plus में one hundred twelve x is equal to में वन सिक्सटी एट। सेम वही क्वेश्चन है, सेम तरीका भी वही है, आपको कुछ भी नहीं करना।
तो मैं क्या करूँगी, ए जो है सेवेंटी, बी क्या है वन हंड्रेड ट्वेल्व और सी क्या है मेरे पास वन हंड्रेड सिक्सटी एट। ए और बी का जीसीडी मतलब डी जो है वो मेरे पास सेवेंटी और वन हंड्रेड ट्वेल्व का वो कितना निकलेगा। सबसे पहले मुझे क्या करना है, जीसीडी। अब देखो एक बात और बता दूं, जीसीडी जब भी हम निकालेंगे इसको, उसने क्या बोला, जीसीडी निकालो, तो हम सेवेंटी और वन हंड्रेड ट्वेल्व का जीसीडी निकालते हैं। तो इन दोनों के अंदर जो कॉमन आता है वही तो जीसीडी होता है ना। तो वन हंड्रेड ट्वेल्व को अलग अलग से कर लो, दो तीन छः, ठीक है, दो पंजे दस, सत्तू पंजू पैंतीस, पाँच आ गया, पाँच एकम पाँच। इसी तरीके से दो से करेंगे तो दो पंजे दस, दो छिक बारह, फिर दो से दो दूनी चार, दो अठे सोलह, फिर दो से दो एकम दो, दो चौके आठ, फिर दो से दो सते चौदह, फिर सात से सात एकम सात। तो जो जीसीडी है वो कितना आ गया, two into seven into five, और यहाँ पर क्या है two into two into two into two into two into seven. तो जो कॉमन है टू है और एक सेवन है, तो टू इंटू सेवन जो है वो फोर्टीन जो है वो मेरा क्या होगा, जीसीडी आ गया। फोर्टीन मेरा क्या हो गया, जीसीडी। अब मेरा जीसीडी जो है फोर्टीन आ गया। आपको इसमें अलग तरीके से दे रखा है, चाहे आप वो तरीका लगाओ चाहे ये लगाओ, जीसीडी निकालना है। और इसमें जो तरीका दे रखा आपको मैथ के अंदर वो यूक्लिड वाला आप जो टेंथ में करते थे वही है, और कोई तरीका नहीं है अलग से, ठीक है, टेंथ वाला तरीका है वो, ठीक है। तो चाहे आप वो लगाओ चाहे आप ये लगाओ, वो आपकी मर्जी है। अब आपको फोर्टीन निकला, क्या फोर्टीन इसको डिवाइड करता है, चौदह एक कम चौदह, चौदह अट्ठाईस करता है। तो आप लिखोगे fourteen divides one sixty eight, then it is the solution of this, then it is solution of this, ठीक है। तो सॉल्यूशन है। अब मैं इसको बाय Linear congruence में लिखूंगी, ठीक है। Linear congruence में अगर मैं लिखती हूँ तो कैसे लिखूंगी, हम कैसे लिखेंगे, कैसे लिखेंगे अभी बताती हूँ। पहले उसको मैं थोड़ा सा छोटा कर लेती हूँ, क्योंकि हम छोटा कर सकते हैं ना इसको। अगर कुछ कटता है तो काट दो इसको। चौदह पंजे सत्तर, ये चौदह से कट रहा है, ये भी चौदह से, तो ये हो जाएगा पाँच एक्स प्लस में आठ वाई इज इक्वल टू में ट्वेल्व, ठीक है। अब Linear congruence में लिखेंगे, इन Linear congruence, ठीक है। तो ये हो जाएगा फाइव एक्स, Linear congruence की इक्वेशन लिख देती हूँ, B sorry C mod B, तो फाइव एक्स कॉन्ग्रुएंट है, सी क्या है, सी है ये ट्वेल्व, और ये हो जाएगा मोड, और बी क्या है मेरे पास एट, ठीक है। अगर मैं यहाँ जीरो ले आऊँ, जीरो लाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, एट का टेबल पढ़ना है। एट का टेबल एट वन जा एट मोड एट, ठीक है। तो ये हो जाएगा फाइव एक्स, एडिंग करेंगे अब हम यहाँ, फाइव एक्स कॉन्ग्रुएंट है, ये हो जाएगा दस मोड एट, ठीक है। तो x की वैल्यू मेरे पास कितनी हो जाएगी, टू मोड एट, ठीक है। x की वैल्यू मेरे पास ये आ चुकी है। अब x की वैल्यू आ गई मेरे पास कॉन्ग्रुएंट टू मोड एट आ गई, यही आई है ना, हाँ यही आई है, ठीक है, ये आ चुकी है। तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस का हो जाएगा इज इक्वल टू में एट के, तो x की वैल्यू मेरे पास हो गया x इज इक्वल टू में एट के प्लस का टू, ये आंसर आ गया, ठीक है। x की निकल गई, y की निकाल लो, पुट कर दो उसमें। Y की वैल्यू हमने क्या ली थी Linear congruence की equation, five x plus eight y is equal to twelve, five x is equal plus eight y is equal to में ट्वेल्व, एट वाई को यहीं रहने दो, ट्वेल्व माइनस में फाइव एक्स, तो eight y is equal to में ट्वेल्व माइनस में फाइव एक्स की जगह पर एट के प्लस टू, तो eight y is equal to में जब मैं इसको सॉल्यूशन करती हूँ तो मेरे पास ये कितना आ जाएगा, माइनस का एट माइनस का फोर्टी के, तो y की वैल्यू क्या निकल जाएगी, माइनस का वन, इससे कट हो गया, माइनस का फाइव के। तो x की वैल्यू मेरी ये आई थी, y की वैल्यू मेरी ये आ चुकी है, यही मेरा सॉल्यूशन है, इसके अलावा और कुछ नहीं करना, ठीक है। तो आज की जो एक्सरसाइज है आई होप मेरे ख्याल से सबको समझ आ गई है और इजी भी थी, मुश्किल भी नहीं थी, ठीक है। इसी बात पर सभी बच्चे जल्दी से जल्दी लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है, क्योंकि आपके लाइक सब्सक्राइब करने से कुछ जाता नहीं है, लेकिन हमारा जो है एक सब्सक्रिप्शन हम आप आपका एक सब्सक्रिप्शन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Okay, bye bye, take care, thank you, have a nice day.